गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ कि आप सभी ठीक ठाक होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बढ़िया मस्त जबरदस्त चल रही है। एक वीडियो एक टॉपिक वाली सीरीज में आपका स्वागत है। वीडियो नंबर होगा थर्टी फाइव। आज आप देखेंगे भाग विधि से वर्गमूल में, ये चौथा या पांचवा वीडियो होगा। इसके पहले आपने ट्वेल्व का वर्गमूल देखा था, थ्री का देखा था, इलेवन का देखा था, सेवन का देखा था। ऐसी संख्याएं जो पूर्ण वर्ग नहीं होती हैं यानी नॉन परफेक्ट स्क्वायर, इनका हम वर्गमूल कैसे निकाल सकते हैं? गुणनखंड विधि से पॉसिबल नहीं है, ओनली वन मेथड है जो कि भाग विधि है। दशमलव के तीन अंक तक निकालेंगे तो प्यारे साथी आप ऐसे एक लाइन खींचोगे, ऐसे एक खींचोगे, सत्रह गिनती है तो इसको यहाँ पे लिखोगे, दशमलव लगा करके आप ऐसे जोड़े बना लोगे ऐसे, ठीक है। तीन जोड़े मैंने बना लिया जिससे मैं दशमलव के बाद तीन अंक तक भाग इसमें कर सकूं, ठीक है। इतना क्लियर। अब देखना है सिक्सटीन, क्या करना है, एक ऐसा नंबर ले लीजिए जिसका स्क्वायर करने पर या तो सोलह आ जाए, ठीक है, सॉरी सत्रह आ जाए या तो, और या तो सत्रह के आसपास आ जाए। तो भाई साहब चार का स्क्वायर सोलह होता है, पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है और तीन का स्क्वायर होता है नौ, और वो संख्या सत्रह, सत्रह जो है सोलह और पच्चीस के बीच में है, यानी ना तो चार का स्क्वायर बैठ रहा है ना पांच का बैठ रहा है। पांच का ज्यादा हो जाएगा तो क्या करेंगे, हम चार का स्क्वायर ले जाएंगे। आपको पता है कि अगर कहीं भाग ले जाना है, मान लीजिए हमें सत्रह में भाग करना है किसी गिनती से, तो भाई साहब चार चौक सोलह हम ले जा सकते हैं, लेकिन चार पंचे बीस नहीं ले जा सकते हैं। तो वैसे क्या होगा बच्चा, यहाँ चार बार जाएगा बाबू, ठीक है। तो ऊपर चार लिखोगे, ये आंसर है, और नीचे साइड में यहाँ आप क्या करोगे, फोर फोर दो जगह लिखोगे। ये तरीका होता है, याद रखना इसको, ठीक है। अब ये मैंने क्या किया, इनका मल्टीपल करना है, यहाँ पे लिखना सोलह, इनको घटा लो आपस में। यहां पर लिखते समय भी विशेष ख्याल रखना, थोड़ा यहाँ जगह छोड़ के लिखा जाता है, इसमें घुसा के नहीं। तो ये जैसे मैं इसको थोड़ा सा सकेतम समधियान किया, इसको थोड़ा जगह कर देता हूं, ये देखो मैंने तो कर लिया, तुम तो नहीं कर पाओगे कॉपी में। यहाँ क्योंकि घटाने का चिन्ह लगाना, इनको घटाएंगे वन आएगा, इनको अब जोड़ेंगे, याद रखना, ठीक है। गुणा हो गया, इनका काम हो गया, जोड़ेंगे, यहां लिखेंगे आठ, इधर फाइट गिनती लिखने की जगह छोड़ देना, खत्म। अब क्या करेंगे प्यारे, अब ऊपर फिर जीरो वाला एक जोड़ा उतारोगे, उतार लिया मैंने, क्योंकि ये जोड़ा दशमलव के बाद में था इसलिए क्या करेंगे, ऊपर यहां दशमलव भी लगाएंगे। अब हम अगर एक बार ले जाएंगे तो एट्टी वन आएगा, ऐसे भाग ले जाते ना इसमें, एक बार ले जाएंगे एट्टी वन आएगा। अगर हम दो बार ले जाएं प्यारे बच्चों तो ये इतना आएगा, एक सौ चौंसठ जो कि ज़्यादा है, क्योंकि वो क्या है, सिर्फ़ सौ है। तो ये वन बार जाएगा ओनली यहाँ पर वन लिख दो। एट्टी वन घटा लो भाई साहब, उन्नीस आएगा। इनको जोड़ दो ये दो और ये आठ, बयासी। ठीक है? हमने एक जोड़ा उतार लिया, दशमलव के एक अंक तक हमने भाग भी कर लिया। अब ऊपर से हम दूसरे जोड़े को यहाँ पे उतारेंगे। अब यहाँ पर अगर मैं एक बार भाग ले जाऊँगा तो आठ सौ इक्कीस आएगा और ये उन्नीस सौ है। तो अगर मैं दो बार भाग ले जाऊँगा तो प्यारे बच्चों ये क्या बनेगा? दो बार भाग ले जाने का मतलब ये है कि ये एफ़ ए बनेगा। बनेगा? ये बनेगा सोलह सौ चवालीस। अगर मैं तीन बार भाग ले जाऊँगा साथी मेरे तो ये काफ़ी लंबा हो जाएगा आई थिंक. तीन त्रिका नौ और तीन दूना छः, तीन अठे चौबीस। तो ये सिर्फ़ दो बार पॉसिबल है। कितनी बार? दो बार पॉसिबल है। तो बच्चों ये दो बार जाएगा प्यारे। एक अलग कलर में लिखो जिससे थोड़ा अलग दिखे। तो दो दूना चार और ये दो दूना चार और ये दो अठे सोलह। समझते चलना है, ठीक है? नहीं समझ में आएगा मुझे बता देना कि हाँ नहीं आ रहा, मैं दोबारा तिबारा चार बार बता दूँगा। चलो अब इनको जोड़ना है, इनको घटाना है। दस में से चार गया छः, नौ में से चार गया पाँच, आठ में से छः गया दो, ये दो सौ छप्पन आ गया। एक बार फिर से चेक कर लो, इसमें से ऐसे उधार देके घटाते हैं, घटाना तुम्हें सबको आता है। ठीक है, खत्म। इनको जोड़ लीजिए, दो दो चार, इनको ये दो और इनको आठ। ठीक है, ये खत्म। अब ऊपर से देखो दो बार गया था तो यहाँ दो मैंने नहीं लिखा था, ये गलती हुई, इसको साथ में लिख देना चाहिए। अब ये दशमलव के दो अंक तक इसका वर्गमूल हो गया 4.12, बट हमें तीन बार तक ले जाना है क्योंकि हमने एक जोड़ा और बनाया, इसको भी उतार लो। अब आठ का भाग पच्चीस में ट्राई करो, कितनी बार जाएगा? आठ का भाग पच्चीस में तीन बार जाएगा, तो एक बार हम तीन बार ट्राई कर लेते हैं। आठ सौ चौबीस, अगर मैं तीन बार ट्राई करूँगा तो ये ऐसे कुछ बनेगा। अगर आपने भाग विधि से वर्गमूल वाला एक आध वीडियो देखा तो आपको पता होगा, इसमें तीन बार भाग ले जाने का मतलब ये है कि यहाँ पर एक तीन रहेगा, यहाँ पर एक तीन रहेगा, जैसे ये बना ऐसे बनेगा। तो ये तीन त्रिका नौ, थ्री फोर जा ट्वेल्व, कैरी आया वन, थ्री टू जा सिक्स, वन सेवन और थ्री एट जा ट्वेंटी फोर। बहुत सही बैठ रहा है, चौबीस हजार सात सौ उनतीस। समझना। अब ये तीन बार ले जाएँगे प्यारे, ठीक है, कितनी बार? तीन बार। तो तीन त्रिका नौ, तीन चौक बारह, तीन दूना छह एक सात, तीन अठे चौबीस, ये हो गया खत्म। अब देखो प्यारे बच्चों, नीचे आप इनको चाहे तो हल कर लो या जोड़ लो या वैसे छोड़ दो, इसका कोनो बहुत मतलब अब है नहीं क्योंकि यहाँ पे आंसर फाइनल हो चुका है। तो इसका आंसर क्या आया?
इसका जो फाइनल में आंसर आया प्यारे बच्चों, वो आया four point one two three, तीन अंक तक। बताओ कैसा लगा आपको? हाँ एक संतुष्टि के लिए आप इनको लास्ट वाले को घटा भी लो, यहीं पे छोड़ दो घटा के। दस में से नौ गया एक, नौ में से दो गया सात, इसमें सुधार गया पंद्रह में से सात गया आठ, ठीक है, बस ये खत्म। अब इसके आगे कुछ नहीं हो सकता है। तो कैसे लगा आपको ये वीडियो? कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना और शेयर करना। इसके अलावा इस तरीके से और किस संख्या का वर्गमूल मैं निकाल के आपको बताऊँ, मुझे कमेंट में बताना तो मैं आपको इसको बता दूँगा, ठीक है? आप मुझे बताना कि किस संख्या का मैं और बता दूँ आपको, बताओ। कहना चाहते हो तो बताओ। चलो। चलें फिर, ठीक है। तो बताना मुझे हाँ? जैसे 16 का 20 का 26 25 जो भी नॉर्मली आसान होते हैं, उनका सब लोग कर लेते हैं। बट ये कुछ संख्याएँ जिनका वर्गमूल नहीं निकलता आसानी से, ठीक है?